इतिहास में सिकंदर महान और महाराजा पोरस की लड़ाई काफी चर्चित है। इस लड़ाई में कौन जीता कौन हारा, ये आज भी एक चर्चा का विषय है, क्योंकि जो एविडेंस मौजूद है वो यूनानी साहित्य है और उसमें सिकंदर की जीत बताई जाती है। भारत में तब कोई इतिहास इस लड़ाई का लिखा नहीं गया, इसलिए उस लड़ाई को तर्क से देखा जाता है, क्योंकि यूनानी इतिहासकारों ने सिकंदर को महान बताकर पोरस के साथ अन्याय किया है। ये बातें अक्सर भारत में होती रहती है, इसलिए आज हम यूनानी साहित्य और तर्क की कसौटी पर इस लड़ाई का परिणाम समझने की कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी ये जानते होंगे कि सिकंदर महान को कोई नहीं हरा सका है, इसलिए हमारे यहाँ कहावत भी है कि जो जीता वही सिकंदर। मैसेडोनिया के रहने वाले सिकंदर का जन्म 356 ईसा पूर्व में हुआ था। मैसेडोनिया उत्तरी यूनान से बाल्कन तक फैला हुआ इलाका था। उनके पिता की उनके ही एक सुरक्षाकर्मी ने हत्या कर दी थी, जिसके बाद एक नए राजा के बनने का संघर्ष शुरू हुआ। इस संघर्ष में उन्होंने अपने सभी विरोधियों का सफाया कर दिया और 20 साल की उम्र में राजा बन गए। इसके बाद सिकंदर ने 12 वर्षों तक शासन किया। उन्होंने अपने सैनिकों के साथ 12,000 मील की विजय यात्रा की। अपनी बुलंदी के दौर में सिकंदर का साम्राज्य पश्चिम में यूनान से लेकर पूर्व में आज के पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, इराक और मिस्र तक फैला हुआ था। सिकंदर को इतिहास में सबसे प्रभावशाली और कुशल नेताओं और सैन्य कमांडरों में से एक माना जाता है। वैसे तो सिकंदर महान का इतिहास काफी बड़ा है, लेकिन हम अलेक्जेंडर और राजा पोरस के युद्ध का परिणाम समझने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कहा जाता है कि अलेक्जेंडर का आखिरी और सबसे मुश्किल युद्ध पोरस के साथ ही हुआ था। ये जो भी जानकारी मिलती है वो यूनानी साहित्य से ही प्राप्त है। कहते हैं कि 23 वर्ष के राजकुमार सिकंदर ने 334 ईसा पूर्व में मैसेडोनिया ग्रीस से दुनिया जीतने के अपने अभियान की शुरुआत की थी। सिकंदर की सेना में 1 लाख सैनिक थे, जो 10,000 मील का रास्ता तय करते हुए ईरान होते हुए सिंधु नदी के तट पर पहुंचे थे। 326 ईसा पूर्व की शुरुआत में जब सिकंदर ईरान में थे, उन्होंने भारत के नजदीकी शहरों के राजाओं को संदेशवाहक भेजकर कहा कि वो उनका निमंत्रण स्वीकार कर लें। जैसे ही सिकंदर काबुल की घाटी में पहुंचे, इन राजाओं ने उससे मिलना शुरू कर दिया। उनमें से एक थे भारतीय नगर तक्षशिला के राजकुमार आंभी। सिकंदर के प्रति अपनी निष्ठा दिखाने के लिए उन्होंने सिकंदर को 65 हाथी भेंट किए, ताकि उनका इस्तेमाल सिकंदर अपने आने वाले अभियान में कर सकें। तक्षशिला सिकंदर की इतनी आवभगत इसलिए कर रहा था क्योंकि वो चाहता था उसके दुश्मन पोरस से लड़ाई में सिकंदर उनका साथ दे। मार्कस कर्टियस लिखते हैं, तक्षशिला ने जानबूझकर सिकंदर के लिए भारत के द्वार खोल दिए थे। उसने सिकंदर की सेना को अनाज से लेकर 5000 भारतीय सैनिक और 65 हाथी भेंट किए। उनका युवा जनरल संद्रोकुप्तोस भी उनके साथ हो लिया।
सिकंदर ने तक्षशिला में दो महीने बिताकर वहां के राजा की मेहमाननवाजी का आनंद लिया। सिकंदर के जीवनीकार फिलिप फ्रीमैन अपनी किताब Alexander the great में लिखते हैं, इस मोड़ पर सिकंदर ने अपनी सेना को दो भागों में विभाजित किया। उन्होंने हेपेस्टियन के नेतृत्व में एक बड़ी सेना खैबर दर्रे के पार भेज दी ताकि वो रास्ते में पड़ने वाले कबायली विद्रोहियों को कुचल सके और इससे भी जरूरी जल्द से जल्द सिंधु नदी पर पहुंचकर एक पुल बना सके ताकि सिकंदर की सेना नदी पार कर सके। वे लिखते हैं, इस रास्ते पर कई भारतीय राजा और बड़ी संख्या में इंजीनियर सिकंदर की सेना के साथ चल रहे थे। सिकंदर एक घुमावदार रास्ता लेते हुए हिंदुकुश के पूर्व में गए ताकि वो उस तरफ रहने वाले कबायलियों को अपने नियंत्रण में कर सके। रास्ते में ऐसे जो भी राजा सिकंदर को मिले जिन्होंने उनके सामने हथियार नहीं डाले, सिकंदर ने उन सब के किले पर कब्जा कर लिया। सिंधु नदी तक मार्च करने में सिकंदर की सेना को 20 दिन लगे। वहां तक्षशिला के राजा ने सिंधु नदी पर नावों से पुल बनवाने में उनकी मदद की। सिंधु नदी के तट पर रहने वाले लोगों को पता था कि किस तरह नदी के बहाव के समानांतर लकड़ी की नावों को जोड़कर नदी के पार पुल बनाया जाता है। सिकंदर के जासूसों ने उन्हें खबर दी कि पोरस के पास एक बड़ी सेना है जिसमें कई भीमकाय हाथी भी शामिल हैं। सिकंदर का मानना था कि वो पोरस की सेना को हरा सकते हैं, लेकिन मॉनसून शुरू हो जाने के कारण ऐसा करना आसान नहीं होगा। सिकंदर की सेना को बारिश में लड़ने का तजुर्बा जरूर था, लेकिन उन्हें जबरदस्त गर्मी का भी सामना करना पड़ रहा था। इसलिए वहां से उन्होंने पोरस को संदेश भिजवाया कि वो अपनी सीमा पर आकर उनसे मिलें और उनकी अधीनता स्वीकार कर लें। पोरस ने जवाब दिया कि वो सिकंदर की अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे, लेकिन वो उनसे अपने राज्य की सीमा पर मिलने के लिए तैयार हैं। पोरस की सेना झेलम के उस पार थी। सिकंदर ने नदी के उत्तरी किनारे पर शिविर लगाया। वो उस जगह की तलाश में थे जहां से उनका नदी पार करना पोरस को दिखाई न दे। पोरस को झांसा देने के लिए उन्होंने अपनी सेना को नदी के तट के काफी पीछे भेज दिया। सिकंदर ने अपने सैनिकों को एक जगह नहीं रखा। कभी वो पश्चिम की तरफ जाते तो कभी पूर्व की तरफ। इस बीच वो नदी के किनारे पर अलाव जला लिए और काफी शोर मचाने लगे। नदी के दूसरे तट पर मौजूद पोरस के सैनिक सिकंदर के सैनिकों के इधर-उधर जाने के आदी हो गए और उन्होंने उन पर कड़ी नजर रखनी बंद कर दी। इस बीच वहां तेज आंधी और तूफान आया। सिकंदर ने इसका फायदा उठाते हुए अपने सैनिकों से नदी पार करवा दी। हालांकि इस प्रयास में बिजली गिरने से सिकंदर के कई सैनिकों की मौत भी हो गई। जब पोरस को इसका पता चला तो उन्होंने सिकंदर के सैनिकों को नदी पार करने से रोकने की कोशिश की।
हालांकि पोरस एक बहादुर और सक्षम सेनानायक थे, लेकिन उनके सामने समस्या थी कि बेहतरीन प्रशिक्षण प्राप्त सिकंदर के सैनिकों का किस तरह सामना किया जाए। पोरस के पक्ष में सिर्फ एक बात थी कि उनकी सेना में काफी संख्या में हाथी थे। फिलिप फरीमैन लिखते हैं, लेकिन तब तक सिकंदर के सैनिकों को हाथियों से लड़ने का तरीका आ गया था। सिकंदर के सैनिक हाथी को घेर लेते और उस पर भालों से हमला करते। इस बीच एक तीरंदाज हाथी की आंख का निशाना लेता। जैसे ही हाथी की आंख में तीर लगता, वो अनियंत्रित होकर इधर उधर डोलने लगता और अपने ही लोगों को कुचल डालता। सिकंदर ने अपने सैनिकों को पोरस के सैनिकों के बाएं और दाएं भेज दिया और कहा कि वो आगे जाकर पीछे से पोरस के सैनिकों पर हमला करें। इस भीषण लड़ाई में दोनों तरफ के कई लोग मारे गए और बड़ी संख्या में लोग हताहत भी हुए। ये लड़ाई झेलम नदी के किनारे पंजाब में जलालपुर में हुई थी। सिकंदर अपने बुसेफेल्स घोड़े पर सवार थे। तभी एक तीर घोड़े को लगा और उसने वहीं दम तोड़ दिया। सिकंदर को अपने घोड़े की मौत पर दुख करने का भी समय नहीं मिला। उन्होंने दूसरा घोड़ा लिया और युद्ध जारी रखे। जैसे ही पोरस के सैनिक दबाव में आए, सिकंदर के सैनिकों ने पीछे से आकर उन पर हमला बोल दिया और उनके पीछे भागने का रास्ता बंद कर दिया। लेकिन एक भीमकाय हाथी पर सवार पोरस ने लड़ना जारी रखा। सिकंदर ने उनके साहस की प्रशंसा करते हुए उसके पास संदेश भिजवाया कि अगर वो हथियार डाल दें तो उनकी जान बख्श दी जाएगी। इस संदेशवाहक का नाम ओम्फिस था। पोरस ने संदेशवाहक को अपने भाले से मारने की कोशिश की। तब सिकंदर ने पोरस के पास एक दूसरा संदेशवाहक भेजा। उन्होंने पोरस को हथियार डालने के लिए मना लिया। फिलिप फरीमैन लिखते हैं, जब दोनों राजा मिले तो पोरस के हाथी ने घायल होते हुए भी घुटनों के बल बैठकर उन्हें नीचे उतरने में मदद की। सिकंदर पोरस के छह फीट ऊंचे डील डॉल को देख कर कर बहुत प्रभावित हुए। बंदी बनाने के बाद सिकंदर ने पोरस से पूछा कि उनके साथ किस तरह का सुलूक किया जाए। पोरस ने तुरंत जवाब दिया, जो राजा एक दूसरे राजा के साथ करता है। सिकंदर ने पोरस को मरहम पट्टी कराने के लिए युद्ध क्षेत्र से जाने की अनुमति दे दी। कुछ दिनों बाद उन्होंने पोरस को न सिर्फ उससे जीती हुई जमीन लौटा दी, बल्कि आसपास की कुछ अतिरिक्त जमीन भी उन्हें सौंप दी। सिकंदर के सहायकों ने इसे पसंद नहीं किया। वहीं पर सिकंदर की सेना ने अपने मारे गए सैनिकों का अंतिम संस्कार किया। सिकंदर और पोरस के बीच हुए युद्ध को Greek battle of the Hydaspes कहते हैं। लेकिन आज भी यह सवाल है कि सिकंदर ने सारी जगह खून खराबा किया था तो पोरस को जीवित क्यों छोड़ा? क्यों वो वापस लौट गया? उसके सैन्य थक चुके थे, ये यूनानी साहित्य कहते हैं, लेकिन सच्चाई क्या यही थी? हाँ, माफ करने का गुण भारतीय शासकों के पास था। भारतीय राजा उदार दिखाई पड़ते हैं। हो सकता है पोरस ने सिकंदर को जीवन दान दिया हो, लेकिन सिर्फ एक बात ही प्रमाण देती है, वो है चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस निकेटर का युद्ध। यही प्रमाण मिलता है कि सिकंदर की जीत हुई थी, तभी यहां उसका सेनापति सेल्यूकस निकेटर शासन कर रहा था।
उसके बाद सेल्यूकस को चंद्रगुप्त मौर्य ने हराकर भारत को एक देश बनाया था। सिकंदर और पोरस के युद्ध का आज भी एक रहस्य जैसे दिखाई देता है। आप इस पर क्या विचार रखते हैं और आपका क्या मत है, कमेंट में जरूर बताना। धन्यवाद।